Hello and welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? मैं हूँ स्वाति और स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। तो जैसे कि आप सभी सामने देख सकते हैं, मैंने क्या खोला हुआ है, Reserve Bank of India retail direct. आप सभी को पता है इस बार मोदी जी ने दो स्कीम्स लॉन्च करी हैं, तो उसमें से पहली जो स्कीम है वो है रिटेल डायरेक्ट स्कीम। इस स्कीम के बारे में मैं आपको डिटेल में बताने जा रही हूँ इस वीडियो में कि ये स्कीम क्या है और इसमें किस तरीके से बॉन्ड्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और जैसा कि मोदी जी ने बोला, आप छोटे इन्वेस्टर्स भी गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये गवर्नमेंट बॉन्ड्स क्या हैं, किस तरीके से इन्वेस्टमेंट होगी, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। कुछ भी मैंने लिखा नहीं है, बस करना क्या है आपको आराम से सुनना है। ऑल राइट, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो के साथ। देखिए, आरबीआई जो है उसने अब नॉर्मल लोगों के लिए भी एक प्लेटफॉर्म ओपन कर दिया है, जिसमें अब नॉर्मल लोग भी अकाउंट ओपन करा सकते हैं। ये अकाउंट एक वैसा अकाउंट नहीं है जैसे कि आप नॉर्मली एक सेविंग्स अकाउंट ओपन कराते हो जिसमें कि आप पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हो या फिर निकाल सकते हो। ये इस तरीके का अकाउंट नहीं होगा। ये एक अकाउंट है जैसे कि एक डीमैट अकाउंट होता है ट्रेडिंग का। ऑल राइट, तो अब नॉर्मल लोगों के पास भी एक अब एक प्लेटफॉर्म है, एक फैसिलिटी है। पहले क्या होता था, हम लोग आरबीआई में अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते थे, लेकिन अब जब मोदी जी ने इस स्कीम को लॉन्च कर दिया है तो एक आम आदमी भी अपना अकाउंट ओपन करवा सकता है आरबीआई में। ऑल राइट, अब ये सेविंग्स अकाउंट नहीं है नॉर्मल, बल्कि ये क्या है, एक इन्वेस्टमेंट के लिए, एक सरकारी बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट के लिए अकाउंट है। तो ये जैसे कि बोला सरकारी बॉन्ड, इनको बोलते हैं हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करने के लिए ही हम इसमें अकाउंट बनाते हैं और ट्रेडिंग वगैरह के लिए। यहाँ नॉर्मल बैंक की तरह पैसा निकालना या ट्रांसफ़र करना नहीं होता। जब फॉर एग्ज़ाम्पल आपने सुना होगा नाम सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स का। सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स पहले जो थे हम डायरेक्ट ख़रीद नहीं सकते थे, लेकिन अब हम इन सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स को डायरेक्ट ख़रीद सकते हैं, जैसे कि आप सामने भी यहाँ देख सकते हैं। ये देखिए, invest in sovereign gold bonds. All right, जैसे पहले सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स ख़रीदने के लिए हमें बड़े-बड़े बैंक्स के पास जाना पड़ता था, जैसे कि एसबीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, या फिर जो डायरेक्ट ब्रोकर होते थे हमें उनसे ख़रीदना पड़ता था। तो अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इन बैंक्स के पास ना जाके हम डायरेक्ट बॉन्ड को ख़रीद सकते हैं। पहले गवर्नमेंट बॉन्ड्स की परचेजिंग के लिए हमें ब्रोकर्स के पास जाना पड़ता था, इन बैंक्स के पास जाना पड़ता था। अब जो मीडियोकर होते थे अब ये लोग, तो क्या होता था, बहुत ज़्यादा झंझट होता था और जो नॉर्मल लोग थे वो इस गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि हम जो ये गवर्नमेंट बॉन्ड्स हैं या फिर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं, डायरेक्ट हम इनको परचेज़ नहीं कर सकते थे। अब क्या हो गया है, ये नॉर्मल लोगों के लिए भी ईजी हो गया है for the purchasing of these government bonds.
अब बैंक और म्यूचुअल फंड कंपनीज, हम क्या करते थे, अब आ, हम लोग तो परचेज़ करते नहीं थे। अब किसके पास राइट था? बैंक्स के पास और म्यूचुअल फंड कंपनीज़ के पास। तो जो बैंक्स और म्यूचुअल फंड कंपनीज़ हैं वो इसमें इन्वेस्ट करती थी और फिर क्या करती थी, जो रिटर्न्स होते थे वो हमें मिलते थे। फॉर एग्ज़ाम्पल मान लो हमें कोई म्यूचुअल फंड कंपनी है जो बहुत ही अच्छी लगी, ठीक है, वो क्या हो गया, हमें कोई म्यूचुअल फंड कंपनी है जो अच्छी लगी, हमें उस पर ट्रस्ट है, तो हो सकता है वो म्यूचुअल फंड कंपनी भी इन्हीं गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करके रिटर्न्स लेती हो और वही पैसा हमें देती हो। हमारा ही पैसा जो है ये बैंक्स और म्यूचुअल फंड कंपनीज़ क्या करते थे, गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करते थे और जो भी अपना फिर उनको इंटरेस्ट मिलता था वो हमें ये दे देते थे। ऑल राइट, लेकिन अब क्या हो गया है, अब इनका बीच का सिस्टम ख़त्म हो गया। ये ब्रोकर का, ये जो म्यूचुअल फंड कंपनीज़ में हम इन्वेस्ट करते थे उनके थ्रू हम ख़रीदते थे, और दूसरा बैंक्स, इन तीनों का रोल ख़त्म हो गया है। अब हम डायरेक्ट ही ऑनलाइन जाके अपना एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और वहीं से ट्रेडिंग कर सकते हैं इन बॉन्ड्स की। म्यूचुअल फंड्स के ऑप्शन में जब भी हम म्यूचुअल फंड परचेज़ करते हैं और एक डीमैट अकाउंट बनाते हैं तो वहाँ पर एक गिल्ट फंड्स का ऑप्शन होता है आपके पास म्यूचुअल फंड्स के ऑप्शंस में। अब ये गिल्ट फंड्स क्या होते हैं, इस ऑप्शन को प्रेस करने से तो जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को परचेज़ करना होता है हमें, इसी ऑप्शन को प्रेस करने से हमें आती हैं। For example gilt funds is G I L T F U N D S, ये होते हैं गिल्ट फंड्स, ठीक है। कोई भी अगर हमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ परचेज़ करनी होती थी तो सबसे पहले हमें इस गिल्ट ऑप्शन, गिल्ट फंड्स के ऑप्शन को प्रेस करना पड़ता था, तब जाके हमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हम परचेज़ कर सकते थे। अब इसमें इन्वेस्ट करने के लिए किसी भी ब्रोकर की हमें या फिर कोई भी स्कीम की ज़रूरत नहीं है, अब यहाँ पर हम डायरेक्ट ही इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऑल राइट, अब चलिए इस पर समझते हैं कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स क्या होते हैं। देखिए, कोई भी अगर डेवलपमेंट का काम होना है हमारे एरिया में या फिर कोई हाई लेवल का डेवलपमेंट का काम है या सरकार को अपने डेवलपमेंट वर्क के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है, राइट। अब वो पैसा कहीं ना कहीं से तो आएगा, तो वो पैसे का क्या करती है, वो पैसा लेती है उधार इधर उधर से। जो पैसा वो उधार लेती है, उधार लेने के लिए वो क्या करती है, गवर्नमेंट कंपनीज, गवर्नमेंट जो होती है वो बॉन्ड इशू करती है। अब इस बॉन्ड में ये सब लिखा रहता है, फॉर एग्जांपल कि गवर्नमेंट जो है कितने टाइम के लिए बॉन्ड ले रही है, कितने टाइम में ये बॉन्ड मैच्योर हो जाएगा और कितने टाइम तक ये बॉन्ड का पैसा उसको दे देना है, कितना इंटरेस्ट जो है ये जो गवर्नमेंट बॉन्ड ले रही है हमसे जो पैसा उठाती है वो इंटरेस्ट पे, उसको बोलते हैं गवर्नमेंट बॉन्ड्स, ठीक है। वो बॉन्ड्स के रूप में उस पैसे को उधार उठाएगी, तो उसमें लिखा रहता है कितनी डेट तक उसको ये उधार चुकाना है, कितना इंटरेस्ट उसको देना है और कितने टाइम में वो पैसे वापस करेगी। अब ये जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा रिलायबल होते हैं, बहुत ही अच्छे होते हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट अपना प्रॉमिस को पूरा करती है कि जब भी उसको पैसे देने होते हैं वो उसी टाइम पे पैसे देती है और उतना ही इंटरेस्ट देती है, जिसकी वजह से हम भी अगर इस गवर्नमेंट बॉन्ड्स में पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो हमारे लिए भी एक बहुत ही सेफ़ ऑप्शन होगा, बिकॉज़ गवर्नमेंट जो है वो अपना पैसा, जो अपना प्रॉमिस है वो पूरा करेगी अपना इंटरेस्ट देने का, प्लस कि वो अपना पैसा जो है वो पूरा का पूरा आपको वापस देगी। आपको कोई भी इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है कि आपका पैसा जो है वो बीच में नहीं अटकेगा, राइट। अब सरकारी बॉन्ड्स में पैसा, अब हमें इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए इस सरकारी बॉन्ड्स में? आ, इन सरकारी बॉन्ड्स में या फिर हम गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इसलिए इन्वेस्ट करना चाहिए हमें क्योंकि सबसे पहली चीज़ पैसे डूबने का रिस्क जो होता है वो नहीं होता, राइट। जितना भी पैसा हमारे पास इसमें जमा होता है गवर्नमेंट के पास जाता है और गवर्नमेंट उसके बदले हमें क्या करती है, रेगुलर इंटरेस्ट पे करती रहती है हर महीने हर साल अपने उस पे बेसिस पे, और जिसको हम कूपन भी बोलते हैं। ऑल राइट, तो क्या होता है इसमें पैसे डूबने का खतरा बिल्कुल भी नहीं होता। जितना पैसा भी उसमें इन्वेस्ट होता है वो गवर्नमेंट के पास रहता है और हमारा इन्वेस्ट पैसा जो जिससे हम बॉन्ड खरीदते हैं उसका हमें टाइम टू टाइम इंटरेस्ट मिलता रहता है। दूसरा, जब भी बॉन्ड मैच्योर हो जाता है तो उस बॉन्ड का हंड्रेड परसेंट जो पैसा होता है वो हमें वापस मिलता है। इसमें हमें कोई भी इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती कि हाँ भाई अभी मैच्योर हुआ नहीं या फिर मैच्योर होने के बाद हमें पैसा कम मिले, अगर उस बॉन्ड के प्राइसेस गिर जाते हैं या फिर कुछ भी हो कैसे भी करके, तो ये सब प्रॉब्लम नहीं होती जो हमारे शेयर्स में होती है। इसमें डायरेक्ट क्या होता है, जब बॉन्ड मैच्योर हो गया तो हमें पैसा वापस मिल जाता है जितना हमने लगाया होता है। तो ये दूसरी क्वालिटी हो गई हमारा इन्वेस्ट करने की। तीसरा क्या है कि जैसे एफडी होती है आपकी, वो 10 साल के लिए होती है। एफडी is fixed deposit, ये होता है आपका 10 इयर्स के लिए। लेकिन जो हमारा बॉन्ड्स है, ये ये जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स है, इसमें हम 40 साल तक के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, राइट। ऐसे सरकारी बॉन्ड्स को ख़रीदने के लिए आरबीआई ने एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तैयार करा है जो ये आपको सामने दिख रहा है। ये देखिए, Reserve Bank of India retail direct. अब हम आपको बताऊंगी यहाँ पर कि आप इसमें इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं, I am sorry, आप इसमें अकाउंट ओपन कैसे करा सकते हैं। चलिए देखते हैं इसे।
तो ये है नीचे आपका how to open an R D G account. R D G क्या है? रिटेल डायरेक्ट गवर्नमेंट, ठीक है, अकाउंट। तो इसमें क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट को आपको विजिट करना है जो कि है T T P S then R B I retail direct dot in log in. Step two क्या है आपका, open the account by linking O T P received on your registered mobile number and savings account R D G. R B I will not charge any fees और charges for opening and maintaining R T I R R D retail direct gilt account. Gilt account मैंने आपको बता दिया क्या होता है। ऑल राइट, चलिए अब आगे चलते हैं। ये है आपका प्रेस रिलीजेज जो आरबीआई ने रिलीज़ करी थी और यहाँ पर जब उस लिंक को मैंने ओपन किया था, ये वाला लिंक जो है, तो ये पेज मेरा ओपन हो गया था, that is RBI retail direct. और यहाँ पर आप देख सकते हैं open RBI retail direct account. All right, चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी और। अब जो ये डायरेक्ट अकाउंट खुलेगा हमारा RBI DIRECT SCHEME में, इस स्कीम में छोटे इन्वेस्टर्स भी आरबीआई में, राइट, जो छोटे छोटे इन्वेस्टर्स भी होते हैं वो आरबीआई में रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट खुल जा खोल सकते हैं। मतलब कि अगर मैं हूँ, कोई भी आम आदमी है, वो वो भी रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट हमारा खुल खुलवा सकता है वो अपने लिए। जो भी बॉन्ड खरीदेंगे वो इस अकाउंट में जमा हो जाएंगे, जैसे कि डीमैट अकाउंट में आपके शेयर्स जमा होते हैं। ऑल राइट, अब ये देखिए आप यहाँ पर अकाउंट टाइप अपना लिखेंगे, सिंगल अकाउंट है या फिर आपको जॉइंट अकाउंट खोलना है। अगर मान लो मुझे सिंगल अकाउंट खोलना है यहाँ पर, तो मैंने सिंगल पे क्लिक किया। फुल नेम आपको लिख देना है, जैसे कि मेरा फुल नेम है स्वाति सैनी। नीचे आपको अपना पैन नंबर लिख देना है, जो भी आपका पैन नंबर होगा, राइट। ये देखिए टेन डिजिट्स को एक्सटेंड नहीं कर सकता। पैन नंबर होना आपका बहुत ज़रूरी है। दूसरा, आपके पास एक वैलिड ईमेल आईडी होनी ज़रूरी है। मोबाइल नंबर आपका वैलिड होना चाहिए, because जब आप मोबाइल नंबर एंटर करेंगे तो उस पर आपका ओटीपी आएगा। तो यहाँ पर so and so email ID आप लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ पर मोबाइल नंबर आएगा, डेट ऑफ बर्थ आपको लिखनी है। Then नीचे है लॉगिन नेम। लॉगिन नेम और फ़ोन नंबर आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी इसकी, because next time जब भी आप इस अकाउंट को ओपन करेंगे तो आप इस फ़ोन नंबर से और अपने नाम से ही अकाउंट ओपन करेंगे, राइट। Then आपको क्या करना है, प्रीव्यू एंड सबमिट, और आगे जाके आपका इस तरीके से अकाउंट ओपन हो जाएगा, जो कि बहुत ही सिंपल है। चलिए अब ये जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स, अब इस अकाउंट से हम कर क्या सकते हैं? इस अकाउंट से हम गवर्नमेंट बॉन्ड्स को सेल या परचेज़ कर सकते हैं, जैसे ट्रेडिंग अकाउंट्स में हम शेयर्स को सेल या परचेज़ कर सकते थे। दो तरीक़ों से ये बॉन्ड्स को हम खरीद सकते हैं। सबसे पहला, जो RBI time to time issue करता है उन बॉन्ड्स को हम खरीद सकते हैं। दूसरा, सेकेंडरी मार्केट से बॉन्ड जो खरीदेंगे। अब सेकेंडरी मार्केट क्या है? जो हमारे जैसे ही दूसरे इन्वेस्टर्स हैं, राइट। जैसे कि एक इन्वेस्टर मैं हूँ, मैंने बॉन्ड्स खरीदे, मेरी तरीके से ही दूसरा कोई इन्वेस्टर है उसने भी बॉन्ड्स अपने खरीदे हुए हैं। मैं आरबीआई से, जो RBI time to time issue करेगी बॉन्ड्स, उससे डायरेक्ट ना लेके मैं क्या कर सकती हूँ, इन लोगों से जो मेरी तरीके के इन्वेस्टर्स हैं, सेकेंडरी मार्केट जिसको हम बोलते हैं, सेकेंडरी मार्केट से बॉन्ड खरीदना मतलब कि अपने जैसे ही दूसरे इन्वेस्टर्स से मैं बॉन्ड्स खरीद सकती हूँ। ऑल राइट, चलिए इस प्लेटफॉर्म पर सोवरन बॉन्ड्स खरीदने का, खरीदना और बेचना हम ये दोनों ही कर सकते हैं कभी भी, और हमें इसमें डीमैट अकाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। पहले क्या होता था, जो सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स थे उनको खरीदने के लिए और बेचने के लिए हमें एक डीमैट अकाउंट की ज़रूरत पड़ती थी, बट यहाँ पर हमें कोई भी डीमैट अकाउंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसके लिए डी पहले क्या था, डीमैट अकाउंट ज़रूरी था। अगर हमें गोल्ड बॉन्ड की सी हमें गोल्ड बॉन्ड की मैच्योरिटी तक वेट नहीं करना, मान लीजिए गोल्ड बॉन्ड है आपका, वो तीस साल में मैच्योर हो रहा है या बीस साल में मैच्योर हो रहा है और हम वेट नहीं करना चाहते इतना मैच्योरिटी तक, तो हम क्या करेंगे, सेकेंडरी मार्केट में भी इसको बेच सकते हैं। अब मतलब हम अपने जैसे इन्वेस्टर्स को भी इस बॉन्ड को बेच सकते हैं। सबसे अच्छी बात क्या है इस स्कीम की, सबसे पहले ये कि हमें कुछ भी खर्चा नहीं करना अकाउंट ओपन करने के लिए। अभी मैंने आपको दिखाया सारा का सारा ऑनलाइन है। करा क्या है आपने, डायरेक्ट ओपन करा है लिंक, ठीक है। लिंक ओपन करते ही ये आ गया, यहाँ से आपने अपना अकाउंट बनाना शुरू कर दिया, तो कोई भी खर्चा नहीं लगेगा। दूसरा, ऑनलाइन फ़ी कोई भी नहीं लगेगी, कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं है, कोई भी एनुअल फ़ीस नहीं है और कोई भी ट्रेडिंग चार्जेस नहीं लगेंगे। और दूसरा क्या है, मिनिमल पेमेंट गेटवे चार्जेस, ये मैं आपको बताऊंगी बाद में कि ये है क्या। बस जैसे कि जो पैसे आप ट्रांसफ़र करोगे इधर से उधर, फॉर एग्जांपल मैंने ट्रांसफ़र करे पैसे जो मेरे को बॉन्ड ख़रीदना है दूसरे इन्वेस्टर को, तो जो पैसे ट्रांसफ़र करने में गेटवे पे थोड़ा सा जो चार्ज लगेगा बस वही चार्ज इसमें लगेगा और कोई भी चार्जेस आपके इसमें नहीं लगेंगे, राइट। दूसरा, आपके पास एक सेविंग्स अकाउंट होना चाहिए। ऑब्वियस सी बात है, जब गवर्नमेंट देखेगी कि कोई अकाउंट है आपके पास जिससे कि आप बॉन्ड्स को शेयर सेल और परचेज़ कर सकते हो, तो ही वो आपको आगे ये अकाउंट बनाने की परमिशन देगी या फिर बॉन्ड सेल परचेज़ करने की यहाँ से परमिशन मिलेगी। तो आपके पास एक सेविंग अकाउंट होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए आपके पास, एड्रेस प्रूफ होना चाहिए आपके पास, एक वैलिड ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, राइट। तो जो बॉन्ड ख़रीदने के लिए पैसे ट्रांसफ़र करने होंगे वो डायरेक्ट आप इंटर इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हो या फिर आप यूपीआई से कर सकते हो, ठीक है। अब मान लीजिए आपने चालीस हज़ार रुपये एक बॉन्ड को परचेज़ करने के लिए लगा दिए और उस चालीस में से आपने बीस हज़ार का ही बॉन्ड परचेज़ करा है और बीस हज़ार आपके पास बचे हैं, राइट। तो वो क्या होगा, कुछ टाइम बाद आपके सेविंग अकाउंट्स में आ जाएंगे। आरबीआई जो रिटेल डायरेक्ट अकाउंट के लिए हमें हम क्या कहते हैं नॉमिनी भी तय कर सकते हैं, प्लस किसी को अगर गिफ्ट करना है तो हम गिफ्ट कर सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल बैंक अकाउंट्स में होता है कि नॉमिनी बना सकते हैं, हम इसके लिए भी गिफ्ट कर सकते हैं। दूसरा, हम पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी को, या फिर हम इसे इन बॉन्ड्स को गिरवी भी रख सकते हैं। सब कुछ ऑनलाइन होगा ये इसमें। I hope आपको समझ में आया होगा। Then जो बॉन्ड्स हमारे पास अवेलेबल होंगे इस प्लेटफॉर्म पे वो कौन-कौन से होंगे, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट के बॉन्ड्स, सेंट्रल गवर्नमेंट के बॉन्ड्स, सॉवरन गोल्ड बॉन्ड्स जो कि थे, ट्रेजरी बिल्स और कुछ गवर्नमेंट कंपनीज जैसे कि R A C, N H A I, ये भी जो है अपने बॉन्ड्स को वो करती है, तो वो भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से परचेजिंग कर सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा कितने टाइप के बॉन्ड्स की परचेजिंग हो सकती है, state government, central government, sovereign gold, treasury bills और कुछ गवर्नमेंट कंपनीज जैसे कि R E C, B F C, N H A I, right. I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, क्लियर होगी। तो चलिए तब तक के लिए take care, all the best. दूसरी स्कीम जो है ऑम्बड्समैन स्कीम, वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगी कि वो स्कीम क्या है। I hope ये स्कीम आपको समझ में आई होगी। Till then take care and all of you.